है जाति मेरी मानवी है धर्म मेरा भारती, क्यों सभ्यता अकुला रही इनके बनेंगे सारथी, है हम आरडी भारती, है हम आरडी भारती। जी हां दोस्तों, मैं आरडी भारती और आप देख रहे हैं Bihari Sultan. आज 31 दिसंबर है, साल का अंतिम दिन, 2019 बीत गया। आपका जो हसीन पल हमारे साथ बीता, जो आपने हमें सपोर्ट किया, यानी एक से लेकर ढाई लाख तक पहुंचा दिया और आपने पूरा सहयोग किया है, पूरा बहुजन समाज ने हमें सपोर्ट किया है। वैचारिक मतभेद बहुत सारे लोगों के बीच तो होता है, परंतु पूरा बहुजन समाज का हमें सपोर्ट मिलता है। आशा करता हूं कि 2020 में आप हमें मिलियन तक पहुंचा देंगे और इतने लोग हमसे जुड़ जाएंगे, क्योंकि बहुजन समाज की एकता अखंडता मैं देखना चाहता हूं, मैं सबको एक साथ देखना चाहता हूं। और आप बने रहिए। अगर आप नए हैं हमारे चैनल पर तो आप सब्सक्राइब जरूर कीजिए, हमारे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, क्योंकि हम तरह तरह के खुलासे लेकर आते रहते हैं। बहुत सारे आपके प्रश्न होते हैं, उस प्रश्नों का जवाब ढूंढना जरूरी है। पत्रकारिता का मतलब होता है बेखौफ पत्रकारिता, किसी की चाटुकारी ना करें। हम BSP का भी न्यूज लेते हैं, बहुजन समाज के हर नेताओं का न्यूज लेते हैं। आज मैं दिल्ली के सुल्तानपुरी इलाके में घूम रहा था, यह सोच रहा था कि संदीप बाल्मीकि जी को निष्कासित किया गया, क्यों किया गया, किया गया और क्या कमियां रही होगी। मैंने उनके दफ्तर पर गया, एक पीएन मिला, दफ्तर पर कोई नहीं था और मुझे एक विजिटिंग कार्ड दिखाया गया और दिया गया ताकि मैं दोबारा आ सकूं। मेरे स्क्रीन पर उस विजिटिंग कार्ड को आप देख सकते हैं। और कल मैं बसपा कार्यालय भी गया था, वहां भी कई बहुजन समाज के BSP के नेता मिले, उन्होंने भी अपना अपना विजिटिंग कार्ड दिया था। अगर सारे विजिटिंग कार्ड को देखने के बाद आपको कुछ फर्क लगता है, आप हमें कमेंट्स करके बता सकते हैं कि सारे विजिटिंग कार्ड में ऐसा कौन सा विजिटिंग कार्ड है जिस पर बहुजन समाज नहीं लिखा हुआ है, जिस पर हाथी का निशान नहीं है अथवा बहन मायावती का कोई रेफरेंस नहीं है। आप इन तमाम विजिटिंग कार्ड को बड़ी गौर से देखेंगे और समझेंगे। इलाके की रिपोर्ट अगर मैं बताऊंगा तो आप समझेंगे कि पत्रकार शायद बायस्ड है और हो सकता है कि गलत बोल रहा है, हो सकता है गलत रिपोर्टिंग कर रहा है। लेकिन दिल्ली की जो हालात है, जब गलियों में घूमते हैं, कहीं पर आम आदमी पार्टी का पोस्टर मिलता है, कहीं पर बीजेपी का पोस्टर मिलता है, कांग्रेस का भी मिलता है, सभी दलों का मिलता है। फिर बहुजन समाज के नेता क्या कर रहे हैं, उनका पोस्टर नजर नहीं आता है। अगर मैं सच बोल रहा हूं तो आप हमें बागी ना समझें, क्योंकि मैं जो देखता हूं वही बोलता हूं। सुल्तानपुरी इलाका जो बहुजन समाज का एक गढ़ है, वहां पे बहुजन समाज के नाम पे, वाल्मीकि समाज के नाम पे और एससी एसटी के नाम पे वोट बटोरे जाते हैं। जब हम पूरे इलाके में घूमते हैं और मान्यवर काशीराम के सपनों के बारे में जब सोचते हैं तो कई बार आश्चर्य होता है, दुख होता है कि मान्यवर काशीराम जी क्या ये सोचते थे कि बहुजन समाज पार्टी जो बना रहे हैं इसमें किराए का नेता आएगा, या जो नेता कभी था ही नहीं बसपा का उसके बारे में सारे लोग ये कहेंगे कि इसको बसपा में लो अन्यथा हार जाओगे। बहुत सारे लोग, कभी अखिलेश यादव, कभी संदीप बाल्मीकि और भी कई नाम हैं। मैं किसी की बुराई नहीं कर रहा हूं, लेकिन बहुजन समाज अपने आप को डरा हुआ क्यों महसूस करता है? आप ताकतवर हैं, आप में ताकत है, हमने देखा है उस ताकत को, हम जानते हैं और उसी ताकत को हम जगाना चाहते हैं। आप इधर उधर ना देखकर आपके बीच जो नेता है उनको आप मजबूत करें। जो मान्यवर काशीराम का झंडा लेकर, हाथी छाप का झंडा लेकर, अथवा जो आपका दल है, जो फेवरेट दल है, आप उसको आगे बढ़ाएं, पूरे बहुजन समाज को एकजुट करें, ना कि प्रत्येक संगठन में कोई अच्छा भाषण देने वाला आ जाए तो उसको आप नेता मान लें। मैं भी अच्छा भाषण देता हूं, क्या आप मुझे टिकट दिलवा देंगे? क्या मैं चुनाव लड़ने लग जाऊं? ऐसा नहीं। नेता वह है जो जनता का प्रिय हो, जनता के बीच में हो, जनता जिसके बारे में पहुंचा दे। ऐसा ना हो कि बैटरी रिक्शा वाला, ऑटो रिक्शा वाला पता पूछकर अगर हमें पहुंचाता है उस जगह पे, उस ऑफिस में, हम कैसे ऐसे नेता को नेता मान लें, और वो भी बहुजन समाज का नेता। मैंने बहुत कुछ देखा, मैं समय आने पे बहुत कुछ बताऊंगा। आप बने रहिए Bihari Sultan चैनल के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद। जय भीम, जय भारत।